हाय गाइस, अगर ऐसे फ्रैक्शन दिया है और पूछा गया है find the smallest and the greatest fraction, तो हमारे पास है बहुत ही सिंपल सा ट्रिक। सबसे पहले तो आपको डिफरेंस फाइंड आउट करना है न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर का, और उसके बाद वो डिफरेंस का आपको फाइंड आउट करना है एलसीएम। तो 51 एंड यहाँ पर है 51 अपॉन 57, इनका डिफरेंस है 6, तो ये कट करके यहाँ पर लिखा 6। Replace all the denominators with the difference of numerator and denominator. 23 and 26, तो यहाँ पर हो गया 3, 89 एंड 101, तो यहाँ पर होता है 12, एंड दिस 31 एंड 35, यहाँ पर कट करके हमने लिखना है 4, जस्ट हमने उसके डिफरेंस लिखे हैं। इन सब का एलसीएम होता है 12, 12 से मल्टीप्लाई कीजिए। अगर आपने यहाँ पर 12 से मल्टीप्लाई किया है, सिक्स वन जा एंड सिक्स टू जा, तो ये हो गया 2, वन जा एंड फोर जा, ये हो गया 4, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व वन जा, यहाँ पर तो 1 है, 1 एंड 3, तो यहाँ पर है 1, यहाँ पर है 3, लेकिन ये जो नंबर है उसके साथ हमें मल्टीप्लाई करना है। 51 टू जा, 51 टू जा है 102, 26, 26, 23 फोर जा होता है 92 एंड 89 वन जा, ये तो है 89, 31 थ्री जा, ये हो गया 93। तो हमें दिख रहा है ये है लार्जेस्ट एंड ये है स्मॉलेस्ट। तो जो ओरिजिनल फ्रैक्शन है 51 अपॉन 57, ये हो गया लार्जेस्ट, एंड इसका ओरिजिनल फ्रैक्शन है 89 अपॉन 101, ये हो गया स्मॉलेस्ट। है ना मजेदार बात?